माइ नेम इस अमन्दीत कॉर्ण, बाइपर फेश्चिन ब्यूटी इंस्ट्रक्टर मेहर बावा चेरिटेबल ट्रस्ट अज मैं तुनू थ्रेडिंग बाले एक डेमो देन चाहरी है, थ्रेडिंग सब तो पहले किया है लेडि से फेश्चि देऊ पर अन चाहे है नूँ ताम डेरी मैथ्टेड ना रोगड़ें दी कि रिया रोग ठ्रेडिंग के आजाने ठ्रेडिंग देने अपनू क्या क्या चीज़े चाहिए नी केड़े को डेक्ट चाहिए नी सकतो पहले, टॉनर, अस्टीजेंट, टेलकम पॉर्डर, ठ्रेड, अपने कुल दो तरह देने, ग्रीन और वाइट, अपने ग्रीन थ्रेड जादा यह उज़ कर दिया है क्योंकि इदना कट बगरा नहीं लग दे, एक कॉटन बेस दे हुंदा आया, फोर्टी नमबर दा थ्रेड यूज़ करागे, उस्तो बाद प्लककर, सीजर, उस्तो बाद थ्रेडिंग दिया है, छेप्स, थ्रेडिंग दिया है, रॉंड शेप हों दिया है, हाइयर्ज, और प्लककाश दिया है, अपार लिप लोग दी दिया है, इसलो दे है इसलो इसलो थ्रेडिंगा नहीं की रॉल पटाँ दिया है, यूज़ भाद एलकम पॉर्ट हो, आयक से रह समों, इसलो, फाद दिग करूं तींथitta कारागे, आयका ड़त 5-6 time twist करना उस तो बाई threading स्टार्ट करोंगे तो लेक लेंड दे पोर हेड क्लियर करो कि अगर नीच्चे तो के हेर निकल भी जानदा ता अपानों दिक्कत नहीं यांदी थ्रेडिंग न हमेशे उपर तो स्टार्ट करों पहला उपर तो चाक्के थ्रेडिंग नो इत लाइन क्रेट करो इसे बाद क्लाइंटनों को चीता स्टीच करों स्टीच करोंगे इत नाच्रो लाइन तो ड्रेक्शन दाल लाणिया ओधी स्टीच ही अपान चार्डिंग करांगे अगर तो तुसी एक स्पाट हो तो तुसी फटाफट कर सकते हैं अगर तुसी बिगनर हो तो कॉली नहीं करनी रावन नौ त्रेडिंग करने हैं स्टीच करने हो बाद लास्ट ते अपां टॉननर अप्लाई करांगे ताकि स्कीन ते कोई भी रेडनस या पिम्पल ना होगे स्टीच करने हो पिम्पलाई सब्सक्राइब और माचार ते रावन करने होगे।